आज हम बना के लाए हैं बहुत ही टेस्टी एंड हेल्दी रेसिपी। तो ये कच्चे आलू और चावल के आटे से बहुत ही मज़ेदार और क्रिस्पी रेसिपी है। तो बच्चे बड़े सभी को पसंद पड़ेगा, बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स, ट्राई कीजिएगा। अगर मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारा हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लिए हैं ये आलू। तो आलू ये चार मीडियम साइज़ का था, उसे हम ग्रेट कर लिए हैं। बिल्कुल फाइन सा हमें ग्रेट करना है, मोटे वाला छेद से नहीं, बारीक वाला छेद से हमें ग्रेट कर लेना है। जितना बारीक होगा उतना ही बढ़िया होगा। तो इसे हम ग्रेट कर लिए हैं। अब एक बाउल में हम मिक्सी बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो ये लीजिए, इसे हम ट्रांसफ़र कर लिए हैं। अब इसमें डालेंगे नमक। तो स्वाद के हिसाब से नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिए। भुनी हुई जीरा पाउडर लिए हैं, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर है, ये काल हरी मिर्च कटी हुई है दो से तीन। ये हम लहसुन लिए हैं, छिलका हटाकर इसे ग्रेट कर लिए हैं। ये लहसुन ज़रूर से डालिएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और तीखी खाते हैं तो ये लाल मिर्च कुटी हुई डालिए, इससे बहुत अच्छा लुक आता है। तो ज़रूर से डालिएगा, कम डालिए लेकिन डालिएगा ज़रूर से। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे फ्रेश। तो लीजिए, सारे को हम डाल लिए हैं। बिल्कुल कम मसाले से हम आज बना के तैयार करेंगे। बहुत ही टेस्टी एंड हेल्दी और बहुत ही कुरकुरा, ऊपर से कुरकुरा और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट। तो देखिए मसाले हम कितना कम इस्तेमाल किए हैं। अब इसमें डाल देंगे चावल के आटा। तो चावल के आटा डाले हैं, अभी एक कटोरी लिए हैं लेकिन हम पूरा फूल नहीं डाले हैं, अभी आधा डाले हैं। और ज़रूरत के हिसाब से हम डालेंगे, जितना कि हमारे आलू में नमी होगा उसी हिसाब से हम डालेंगे। दो चम्मच भरकर हमने डाल दिए हैं रिफाइंड ऑयल। इससे हमारा नाश्ता अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट बनता है। तो ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से हल्का फुल्का सॉफ्ट, बहुत ही टेस्टी होता है फ्रेंड, ट्राई कीजिएगा। अब बहुत ज़रूरी है कि इसे हम हाथों से बढ़िया से मिक्स करेंगे। तो लीजिए, इस तरह से हमने मिक्स कर लिए हैं। तो अभी लग रहा है थोड़ा ज़्यादा मॉइस्चर है, तो इसमें थोड़ी सी आटा हम और मिक्स करेंगे। तो जैसे कि हम बोले हैं, ज़रूरत के हिसाब से हमने आटा इसमें मिलाएंगे, कोई मेजरमेंट नहीं है कि कितना डालेंगे, बस आलू के मॉइस्चर जितना रहता है उसी हिसाब से आटा डालता है। तो आप क्या कीजिएगा, आलू उबाल कर इसे थोड़ी देर के लिए फ्रीज में ज़रूर से डालिएगा। इससे क्या होता है, आलू में ज़्यादा मॉइस्चर नहीं रहता है और हम हमें रेसिपी बनाते समय आटा कम इस्तेमाल करना पड़ता है। तो ज़रूर से ये कीजिएगा, टाइम हो तो।
अब क्या करेंगे, बढ़िया से हमारा ये आटा हो गया है सेट। तो अब इसे क्या करेंगे, एक चकला पर या तो इसी हम चॉपिंग बोर्ड पर इस तरह से हल्का सा मैदा या चावल के आटा इस तरह से स्प्रिंकल करके और सारे को हम एक ही बार में ये डोज हमने बनाए थे उसे ले लिए हैं। अब इसे बढ़िया से गोल कर कर इसे हल्का सा बेलन से हम बेल लेंगे ताकि बराबर शेप आ जाए। तो देख सकते हैं इसे बहुत ज़्यादा हमें नहीं बेलना है, बस इसी तरह से हम, तो देखिए ये हम बेल लिए हैं। और जो साइड में हल्का हल्का सा जो चिसक रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, उस साइड से निकल जाएगा। तो देखिए हम बेल लिए हैं, ज़्यादा पतला हमें नहीं करना है। तो अब लीजिए, अब इसे हम चाकू के सहायता से हम इसे क्यूब्स में कट कर लेंगे। तो पहले हम इस तरह से लंबे आकार में काटेंगे। देखिए इस तरह से एक एक इंच की दूरियां पर, ज़्यादा बड़े क्यूब्स नहीं बनाना है। तो अब इसी तरह से एक एक इंच की दूरियां पर हमें इस तरह से कट कर लेना है पहले लंबे आकार में। आप देख सकते हैं, अगर ये ध्यान देने वाली बात ये है कि अगर चाकू में चिपक रहा है तो थोड़ी सी आटे में चाकू को हल्का सा डिप कीजिए तो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा, या तो हल्का सा ऑयल ग्रीस कर लीजिएगा। तो देखिए साइड से हम सारे को कट करके निकाल लिए हैं और इस तरह से फिर से हम चौकोन शेप में हम क्यूब्स कट कर लिए हैं। तो देख सकते हैं कितना इजीली ये कट रहा है। तो सारे हमारा क्यूब्स बन गया है। अब साइड में बचे हुआ जो सारे को हम निकाल लिए हैं। तो लीजिए सारे को हम बढ़िया से कट कर लिए हैं। अगर खींच कर कोई भी आकार थोड़ा सा इधर उधर हो गया है तो उसे आप थपथपाते हुए बढ़िया से सेट कर सकते हैं। तो लीजिए सारे को हम कट कर लिए हैं। बहुत ही बढ़िया से हमारा चौकोन इस तरह से आप बराबर शेप दे सकते हैं। अब सारे को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये बहुत ही बढ़िया से हमारा क्यूब्स तो बन गया है, पोटैटो पोटैटो क्यूब्स भी बन गया है। अब इसे हम सारे को प्लेट में रख लिए हैं और बचे हुए जो है उसे फिर से हम रोल कर कर के देख सकते हैं कितना मस्त हमारा कट कर तैयार हुआ है। अब फिर से इसे हम चौकोन शेप देकर इसे भी हम कट कर लेंगे। तो देखिए बहुत ही ईजीली इसे भी हमने काट लिए हैं और बिल्कुल उसी तरह जिस तरह से हम काटे हैं उसी तरह से हमारा इसका भी शेप आ गया है। तो लीजिए ये भी हम कट कर लिए हैं। अब इसे भी हम रख लेते हैं उसी प्लेट में। अब देखिए बचा हुआ है उसके भी इस तरह से हम बना लिए हैं। तो सारे को हम बहुत ही बढ़िया से क्यूब्स कट कर बना लिए हैं पोटैटो रोल, पोटैटो क्यूब्स। देखिए कितना मस्त हमारा ये पोटैटो क्यूब्स बनकर तैयार हो गया है। अब क्या करेंगे, इस सारे को हम रख लिए एक प्लेट में। अब चावल के आटा ऊपर से हल्का सा इस तरह से स्प्रिंकल कर लेंगे। इससे क्या होता है ना कि हमारे जो रेसिपी है वो ऑयली नहीं होता है, इससे ज़्यादा ऑयल नहीं पीता है, इसलिए ये ज़रूरी से कर लीजिएगा। इससे क्या होता है, ऑयल ज़्यादा नहीं जाता है अंदर तक। तो लीजिए सारे को हम इस तरह से स्प्रिंकल कर लिए हैं। इधर हम कढ़ाई में तेल चढ़ाए हुए हैं। तेल बहुत ही बढ़िया से गर्म होना चाहिए, बिल्कुल धुआं उठना चाहिए। उसके बाद हम जब पोटैटो क्यूब्स डालेंगे तो हल्का सा medium to low medium to high पर करना है और सारे क्यूब्स को जितना की डाले आटे या कढ़ाई में उतना डाल दें और फिर हाई फ्लेम पर ही हमें फ्राई करना है। तो फ्रेंड्स आज का रेसिपी थोड़ा भी अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर से कर दीजिएगा और नीचे दिए गए एक लाइक का बटन है उस पर प्रेस करना ना भूलें फ्रेंड्स। तो देखिए अब बातों बात में हमारा एक तरफ से सेक गया है। अब इसे हम बढ़िया से उलट पुलट लेंगे। आप देख सकते हैं कितना जल्दी ऊपर तेल में ये तैरने लगा है, बिल्कुल भी नहीं चिपकता है, बहुत ही ईजिली ये पलट जाता है, बिल्कुल भी तले में नहीं चिपकता है। तो ध्यान देने वाली बात ये है कि इसे बिल्कुल भी लो फ्लेम पर हमें नहीं फ्राई करना है, बिल्कुल हाई फ्लेम पर ही हमें करना है। तो क्योंकि आलू तो ऑलरेडी उबला हुआ रहता है, चावल के आटा सीजने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तो इसलिए हमें हाई फ्लेम पर ही फ्राई करना है, इससे हमारा रेसिपी टूटता नहीं है। तो बस ये हमारा बातों बात में ये फ्राई हो गया है। तो चलिए अब इसे हम निकाल लेते हैं एक स्ट्रेनर में, ताकि एक्स्ट्रा ऑयल जो है ये हमारा सारे कढ़ाई में आ जाए। तो ये लीजिए सारे हमने निकाल लिए। आप देख सकते हैं कितना मस्त बनकर तैयार हुआ है। बचे हुए पीसेस भी इसी तरह से हमने डाल लिए हैं और बिल्कुल हाई फ्लेम पर हम रखे हुए हैं। तो इसी तरह से दूसरा बैच भी हमारा फ्राई हो गया है, तो इसे भी हमने निकाल लिए हैं। तो आप देख सकते हैं कितना जल्दी और कितना फटाफट से हमारा ये पोटैटो क्यूब्स बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही अच्छा सा क्रिस्पी टेस्टी हेल्दी ये हमारा चाय के साथ बन लेने के लिए स्नैक्स कहिए, लंच कहिए या तो ब्रेकफास्ट में जो कहिए बनकर तैयार हो गया है। बिल्कुल आसानी से और बहुत ही जल्दी से बनता है फ्रेंड। तो ट्राई कीजिएगा और अपना राय हमें साझा ज़रूर कीजिएगा कि आज का रेसिपी हमारा कैसा लगा। अगर अच्छा है तो भी, ख़राब हो तो भी कमेंट्स कीजिएगा ज़रूर फ्रेंड, ताकि अच्छा हो तो भी अच्छा सही, अगर ख़राब हो तो हम उसे सुधार सकें। तो कमेंट ज़रूर से कीजिएगा फ्रेंड्स। आप लोग हमें सपोर्ट कीजिए, हमारा चैनल ग्रो कीजिए फ्रेंड्स। आप लोग के बिना हमारा चैनल ग्रो नहीं हो रहा है, तो प्लीज़ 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 फ्रेंड्स एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा, कमेंट ज़रूर से कीजिएगा। जैसे देख रहे हैं कितना अंदर से है सॉफ्ट और ऊपर से क्रिस्पी है। तो बनाइए, एंजॉय कीजिए। फिर मिलते हैं नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank.